गाइस आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप अपने कंप्यूटर Laptop में windows 11 को प्रॉपरली डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हो और Unsupported PC में भी डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हो। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको सभी का स्वागत है और एक ब्रांड न्यू वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Windows 11 download करने के लिए पहला ब्राउज़र को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद सर्च में सर्च करेंगे Windows 11। सर्च करने के बाद ऊपर में देखेंगे download Windows 11 माइक्रोसॉफ्ट, इसमें क्लिक करेंगे तो आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाएंगे। ऊपर में देखेंगे करंट वर्जन Windows 11 22H2 और आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको तीन ऑप्शन दिख जाएगा। पहला जो है Windows 11 installation असिस्टेंट, दूसरा है क्रिएट Windows 11 installation मीडिया और तीसरा है download Windows 11 disk image for 64 bit device. आप ऑलरेडी Windows 11 को यूज़ करें तो उसको अपडेट करने के लिए पहला जो ऑप्शन है Windows 11 installation असिस्टेंट, इसको आप डाउनलोड कर सकते हो। दूसरा जो है आप Windows 11 को री इंस्टॉल करना चाहते हो DVD एंड USB के माध्यम से, तो आप क्रिएट Windows 11 installation मीडिया को डाउनलोड कर सकते हो। और आप फ्रेश Windows 11 ISO image को डाउनलोड करना चाहते हो तो आप नीचे में देखेंगे download Windows 11 disk image ISO for 64 bit device. आप नीचे में देखेंगे सिलेक्ट डाउनलोड, सिलेक्ट डाउनलोड में क्लिक करेंगे तो आपका एक ऑप्शन दिख जाएगा Windows 11 multi edition ISO for 64 device, इसमें क्लिक करेंगे और डाउनलोड में क्लिक करेंगे। डाउनलोड में क्लिक करने के बाद आप नीचे में देखेंगे सिलेक्ट प्रोडक्ट लैंग्वेज, इसमें क्लिक करेंगे और आपका लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेना। आप कौन सी लैंग्वेज में इसको डाउनलोड करना चाहते हो। मैं इसको इंग्लिश में डाउनलोड करूँगी तो मैं इंग्लिश को सिलेक्ट कर लूँगी। सिलेक्ट करने के बाद कॉन्फर्म में क्लिक करेंगे, फिर ऑप्शन आ जाएगा download Windows 11 इंग्लिश। नीचे में देखेंगे 64 बिट डाउनलोड, इसमें क्लिक करेंगे तो आपका डाउनलोड हो जाएगा Windows 11। डाउनलोड पूरा कंप्लीट होने के बाद Windows 11 को इंस्टॉल करने के लिए आप डाउनलोड फोल्डर में आएंगे। डाउनलोड फोल्डर में आने के बाद आप देख सकते हो आपका पास एक ISO image file आपको दिख जाएगा। इसको कन्वर्ट करने के लिए पहला आप इसमें एक फोल्डर क्रिएट करना होगा। फोल्डर क्रिएट करने के लिए आप control shift and N press करेंगे तो आपका फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। फोल्डर का नेम दे देंगे Windows 11 22H2। Next Windows 11 ISO image file को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद बहुत सेटअप फाइल आपको दिखने मिल जाएगा, उसको सिलेक्ट करेंगे कंट्रोल ए प्रेस करके और कंट्रोल सी प्रेस करके उसको कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद बैक में आएंगे और जो फोल्डर बनाया था उसको ओपन करके उसमें पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद इसको इंस्टॉल करने के लिए नीचे में देखेंगे सेटअप ई एक्स ई, इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपके पास एक परमिशन आएगी, सिंपल उसको येस में क्लिक करेंगे। येस में क्लिक करने के बाद आपका विंडोज़ प्रिपेयरिंग होगा। प्रिपेयर होने के बाद आप ऊपर में देखेंगे install Windows 11, नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद अपडेट चेक होगा, फिर आपका पीसी को चेक करेगा।
चेक करने के बाद आप देख सकते हो this PC does not currently meet Windows 11 system requirement. नीचे में देख सकते हो TPM not supported, processor not supported, this PC must supported secure boot. इसमें सिक्योर बूट सपोर्टेड नहीं है, टीपीएम नहीं है और प्रोसेसर सपोर्टेड नहीं है। तो अब इसको क्लोज कर देंगे और इसको बाईपास करने के लिए ऊपर में देखेंगे सोर्स नेम से एक फाइल से उसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और इस फाइल को डिलीट करेंगे। आप डिलीट प्रेस करेंगे तो ये फाइल डिलीट नहीं होगा। आप इसको डबल क्लिक करके ओपन करेंगे तो आपके पास एक पॉपअप आ जाएगा। शो ऐप में क्लिक करेंगे तो आपका पास बहुत ऐप शो होगा। आप नोटपैड को सिलेक्ट करेंगे एंड ओके में क्लिक करेंगे। ओके में क्लिक करने के बाद ये फाइल ओपन हो जाएगा और आप सारा का सारा टेक्स्ट सिलेक्ट करेंगे एंड डिलीट करेंगे। डिलीट करने के बाद आप फाइल में आएंगे। फाइल में आने के बाद आप सेव में क्लिक करेंगे। सेव में क्लिक करने के बाद आप सेटअप में क्लिक करेंगे। सेटअप में क्लिक करने के बाद आप फिर येस में क्लिक करेंगे और आपका विंडोज़ प्रिपेयरिंग होगा। प्रिपेयरिंग होने के बाद अपडेट चेकिंग होगा। अपडेट चेकिंग होने के बाद आप इसको एक्सेप्ट में क्लिक करेंगे। एक्सेप्ट में क्लिक करने के बाद please wait getting for updates and next install में क्लिक करेंगे। इंस्टॉल में क्लिक करने के बाद आपका इंस्टॉल स्टार्ट हो जाएगा। इंस्टॉल पूरा कंप्लीट होने के बाद अपना कंप्यूटर रजिस्टर होगा। रजिस्टर होने के बाद आपका विंडोज़ 11 रेडी होगा। रेडी होने के बाद आप डायरेक्टली डेस्कटॉप में आ सकते हो। तो इसी तरह से विंडोज़ 11 को डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हो। Unsupportedpc में भी डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करना, चैनल पर नया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। फिर मिलते हैं और एक नया वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।